देश में पहले बार आयोजित हुए विग पाउट वॉक्सिंग लीग में परदीश के वॉक्सिंग स्टार आशिश चौधरी ने अपनी जीत का पर्चम लहराया है इंडियन प्रीमिम लीग और प्रो कबड़ी लीग की तर्स पर आयोजित कीगी विग पाउट बॉक्सिंग लीग के पहले सीजन में अडानी गुज़रात ने पंजाब पैर्थन को हरा खिताब पर कबज़ा किया है गुज़रात चाइंट्स की तरफ से खेलते हुए हिमाजिल की आशिश चौधरी ने पंजाब पैर्थन के यश्पाल को एक करफा मुकाबले में पार्थ जीरो से शिकस्त दी है और विग पाउट सीजन वन का खिताब गुज़रात जैंट्स के नाम किया है जानकारी के अनुसार वीती राथ दिली के आईजस स्टेडियम में विग पाउट वाक्सिंग लीग के सीजन वन का फाइनल मुकाबला गुज़रात जैंट्स और पंजाब पैर्थन के बीच खेला गया जिसमें गुज़रात जैंट्स ने पंजाब पैर्थन को चार तीन से हरा खिताब अपने नाम किया इस फाइनल मुकाबले के पहले मैच में पंजाब पैर्थन की महिला की लाड़ी दर्शना दूत ने गुज़रात जैंट्स राजिश नर्वाल को चार एक से मार दी दूसरे मुकाबले में पंजाब पैर्थन के एक खलकूब ने गुज़रात जैंट्स के चिराफ को पांच जीरो से मार दी इसपरकार गुजराजाईन्स के लिए लगतार दो मुकाबलों की हार ने मुश्किलें पैदा करती लेकिन तीसरे मैच में गुजराजाईन्स के आशिष ने पंजाब पैर्थन के मनुज़ कुमार को 5-0 से हरा गुजराजाईन्स की बापसी करवाई चौते मैस में गुजराजाएंट के अमित पंगाल ने पंजाब पैल्थन के पील परशाद को 5-0 से करारी शिकस दी करना चाहता हूं कि कल का जो फाइट रही वह बहुत ही रोमांची फाइट रही हमारी टीम की पहले हम दो जीरो से पीछे थे तो यह उसके बाद तीन-टीन की बराबरी में आये तो लास्ट फाइट जो थी मेरी थी जो 75 kg वेट केटेगरी में थी और वो निरनायक फाइट थी तो मेरी फाइट पजाप एथर के बॉक्सर से हुई और मैं उसको 5-0 से वीड करके जो है ट्रोफी जो है गुजरा जाइन के नाम करी तो यह मोमेंट मेरे लिए भी बहुत खास थी और मैं उन सबीका बहुत बहुत दन और ऐसे आप सब का प्यार मिलता रहे थैंक यू सो मुझे बहुत खुशी है कि मेरे बेटे असीश में जो है गुजरा जैनर की तब से खेलते हुए अपने प्रदेश और खेल प्रेमियों का जो उस पे आसरीबाद बना हुआ था उसके उखरा उत्रा और आगे भी वीशे म में भी उमीद करता हूँ कि वो इसी प्रकार खेल प्रेमियों को और प्रदेश बाश्यों की असरीबाद और प्यार से आगे बरता जाए और जैसे गुजरा जैनर के साथ फाइनल मैच हो रहा था तो एक समय ऐसा था कि तीन-तीन बराबरी पर चला हुए था इसमें लास्ट कि पंजाब पैंथर की टीम जिती या गुजरा जैन्ट से तो मेरा बेटा गुजरा जैन्ट से खेल रहा था मुझे पूरी आस्थी कि एक पक्का जीतेगा और इस लीग में इरो जनूर बनेगा तो उस पे उखरा उत्रा मुझे बहुत खुछी है मैं सभी प्रेश बास्यो को अपने माचल की बॉक्शिंग एस्ट्वेशन को फैडरेशन आफ इंडिया को सब का दन्यवाद करता हूं जैन्ट मेरे बेटे असीस ने गुजरा जैन्ट तरफ से खेला उसने जीत आसली कि मुझे बहुत गरब है मेरे बेटे पर और मुझे आसा है कि वह आगे वी चलक कि रहे से खेल दिखाए और यह दिन दुगनी राचोगनी तरक्की करता रहे